Hello friends, welcome to my channel. मैं प्रीति सिंह। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे small alphabet. क्या सीखेंगे? Small alphabet. तो चलिए स्टार्ट करते हैं small alphabet लिखने के लिए। तो पहले कर्व करेंगे, फिर यहीं से ऊपर लेके जाएंगे, फिर नीचे आएंगे, ठीक है। ये दोनों ब्लू लाइन के अंदर ही रहना चाहिए ए, ठीक है। अभी आते हैं बी, स्टैंडिंग लाइन एंड ऊपर जाएंगे, फिर यहाँ से कर्व लाइन। ये पहले रेड लाइन से नीचे आएगा ब्लू लाइन से, फिर देन कर्व यानी बी, ठीक है। सी के लिए दोनों ब्लू लाइन में रहेंगे, कर्व लाइन, ठीक है। डी के लिए पहले कर्व लाइन करेंगे, फिर यहीं से जाएंगे ऊपर रेड लाइन से, फिर रेड लाइन से ही नीचे आएंगे और फिर ऐसा थोड़ा सा बाहर निकालेंगे, हो गया डी, ठीक है। फिर आते ई पे। ई से हम लोग क्या करेंगे, पहले कर्व बना देंगे, छोटे बच्चे को अगर नहीं आया तो फिर हम लोग बोलेंगे यहाँ से ऐसे करो, ठीक है। यहाँ से कर्व हो गया ई। अभी एफ के लिए रेड लाइन से हम लोग थोड़ा सा नीचे रहेंगे यहाँ से, फिर ऐसे इसको कर्व करेंगे, फिर देन स्टैंडिंग लाइन और फिर स्लीपिंग लाइन, ठीक है। ऐसा रेड लाइन से नीचे ब्लू लाइन पे आएंगे, फिर ब्लू लाइन पे स्लीपिंग लाइन दे देंगे, ठीक है। फिर जी के लिए हम लोग सर्कल बनाएंगे, फिर नी-, नीचे वाले रेड लाइन पे आएंगे और फिर ऐसा करेंगे कर्व, ये हो गया जी, ठीक है। अभी आते एच पे, देन रेड लाइन से नीचे आएंगे ब्लू लाइन पे स्टैंडिंग लाइन एंड फिर ऊपर जाएंगे, फिर ब्लू लाइन से नीचे ब्लू लाइन पे आएंगे, एच हो गया, ठीक है। अभी आई के लिए बच्चे, छोटे बच्चों को लिखने के लिए हम लोग क्या सिखाते हैं कि आप स्टैंडिंग लाइन कर दो और डॉट कर दो, ये इजी है। और एक क्या तरीका है कि हम लोग यहाँ से थोड़ा सा कर्व करेंगे, फिर ऊपर जाएंगे ब्लू लाइन से, फिर नीचे आएंगे और फिर ऐसा एक ये भी आई होता है, ठीक है। आप जैसे बच्चे को इजी लगे वैसा सिखा सकते हैं, बाद में बड़ा होकर बच्चे खुद ही ऐसा बनाना सीख जाएंगे, ठीक है। अभी जे के लिए यहाँ से ऐसा स्टैंडिंग नीचे वाले रे-, रेड लाइन पे आएंगे, फिर देन कर्व कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ डॉट देंगे, जे हो गया। अभी के के लिए स्टैंडिंग लाइन ऊपर वाले रेड लाइन से नीचे ब्लू लाइन पे आएंगे, फिर यहीं से ब्लू लाइन से बीच में इसको डॉट करेंगे, फिर देन स्लैटिंग लाइन हो गया के। अभी एल के लिए हम लोग बच्चे को सिखाते हैं कि सिंपल स्टैंडिंग लाइन एल हो गया। अभी इससे क्या है, ये इजी है, मतलब छोटे बच्चे को सिखाने के लिए इजी है। अभी एक और एल के लिए थोड़ा कर्व करते, फिर ऊपर जाते, फिर रेड लाइन से ऐसा नीचे आते, एक ये एल हो गया, ठीक है। अभी एम, हम लोग एम कैसे लिखेंगे, ब्लू लाइन पे रहेंगे स्टैंडिंग लाइन, फिर ऊपर जाएंगे, फिर यहाँ से ऐसा कर्व और फिर नीचे ऐसा कर्व, एम हो गया। फिर एन स्टैंडिंग लाइन जैसा एम लिखे थे, इसमें दो किए हम लोग, एन में एक ही करेंगे, ऐसा एन हो गया, ठीक है। अभी ओ, ओ के लिए इजी है, बु-, दोनों ब्लू लाइन में ही रहना चाहिए, ओ सर्कल। अभी पी के लिए क्या करेंगे, ब्लू लाइन से नीचे वाले रेड लाइन पे आएंगे स्टैंडिंग लाइन, और ब्लू लाइन से ब्लू लाइन पे ही ऐसा कर्व बना देंगे, पी हो गया, ठीक है। अभी क्यू के लिए सर्कल करेंगे, दोनों ब्लू लाइन में ही, वहां से ऊपर से नीचे आएंगे रेड लाइन पे, फिर देन ऊपर स्लैटिंग लाइन, क्यू हो गया।
आर के लिए एक हम लोग ऐसा आर सिखाते हैं बच्चे को और एक ऐसा आर होता है जो इजी लगे बच्चे को। ज़्यादातर बच्चे ऐसे वाले ही बनाते हैं कि ये इजी है, तो हम लोग यहाँ से ब्लू लाइन पे ही ब्लू लाइन पे आएंगे और फिर ऊपर जाके ब्लू लाइन पे ऐसा टच कर देंगे। फिर आता है एस। एस के लिए हम लोग दोनों वाले ब्लू लाइन पे ही ऐसा कर्व करेंगे, कर्व एंड कर्व, ठीक है। अभी टी के लिए रेड वाले लाइन से नीचे आएंगे ब्लू लाइन पे, देन कर्व करेंगे एंड देन ब्लू लाइन पे स्लीपिंग लाइन कर देंगे, हो गया टी। यू के लिए क्या करेंगे, ब्लू लाइन पे ही हम लोग आएंगे, ऐसा कर्व करेंगे यू की तरह और फिर ऐसा नीचे आके थोड़ा सा ऐसा ब्लू लाइन में यू बनेगा, हो गया यू। वी के लिए simple slanting line and slanting line, दोनों ब्लू लाइन में ही रहना चाहिए स्लैटिंग लाइन, ठीक है। अभी डब्ल्यू के लिए slanting line and slanting line, slanting line, slanting line, ये भी दोनों ब्लू लाइन में ही रहना चाहिए स्लैटिंग लाइन, फिर हो जाते हैं डब्ल्यू। एक्स के लिए simple slanting line and then slanting line, ये भी दोनों ब्लू लाइन में ही रहना चाहिए। वाई के लिए स्लैटिंग लाइन, फिर स्लैटिंग लाइन और जो दूसरा वाला स्लैटिंग लाइन है वो नीचे रेड लाइन पे, नीचे वाले रेड लाइन पे टच करेंगे, हो गया वाई। जेड के लिए sleeping line, slanting line and sleeping line, दोनों ब्लू लाइन के अंदर ही ये जेड बनना चाहिए, ठीक है। Sleeping line, slanting line and sleeping line, ठीक है। ये होता है small abcd. तो ये अपने बच्चे को घर पे सिखाइए, दो तीन पेज कराइए, वो इजीली सीख जाएगा small abcd. मैंने अपने बच्चों को ऐसे ही सिखाई थी, तो सोचो आपके साथ शेयर कर दूं। अगर जो बच्चे को इसमें इजी लगे आई में एल में वो करने दीजिए, फिर बच्चा बड़ा होकर खुद अच्छे से वो बनाना सीख जाएगा। तो बच्चे को ज़्यादा प्रेशर ना करें, दो तीन पेज कराए बच्चे को, इजिली वो आराम से small abcd लिखना सीख जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thank you.